हेलो दोस्तों, मैं धीरेन स्वागत करता हूं आपका Exam Study With Sangeeta में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं TCS के द्वारा पूछे गए महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज में भारतीय संविधान से एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक को। आज हम बात करेंगे भारत में न्यायपालिका से बनने वाले टॉप 75 प्रश्नों को। दोस्तों ये सभी प्रश्न TCS की द्वारा प्रतियोगिता परीक्षा में बार बार रिपीट होते हैं और पूछे भी गए हैं। आज हम यहाँ पर उच्च न्यायालय, मुख्य न्यायाधीश व सर्वोच्च न्यायालय से बनने वाले सभी 75 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर देखने वाले हैं। ये वीडियो आपके लिए आने वाली प्रतियोगिता परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, स्पेशली वे परीक्षाएं जो कि TCS के द्वारा आयोजित की जाती हैं, चाहे वे रेलवे के एग्जाम हो, एसएससी के या फिर किसी स्टेट लेवल का एग्जाम। ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। वीडियो यदि आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और यदि अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, जिससे कि आपको मेरे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम पर मिलता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। भारत में न्यायपालिका, भारतीय संविधान का कौन सा स्तंभ इसका अंतिम व्याख्याता है? सही आंसर है न्यायतंत्र। न्यायपालिका का मुख्य कार्य क्या है? तो याद रखिएगा न्यायपालिका का मुख्य कार्य है कानून का न्याय निर्णयन। उच्च न्यायालय और सर्वोच्च न्यायालय दोनों के अधिकार क्षेत्र में क्या आता है? तो सही आंसर है मौलिक अधिकारों का संरक्षण। ये दोनों ही उच्च न्यायालय और सर्वोच्च न्यायालय के अधिकार क्षेत्र में आता है। भारत में कितने स्तर की अदालतें मौजूद हैं? तो भारत में तीन स्तर की अदालत मौजूद है। सितंबर 2020 तक भारत के मुख्य न्यायाधीश सहित सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की स्वीकृत संख्या कितनी है? राइट आंसर है चौंतीस, यानी कि 34। भारत के संविधान के अनुसार, क्वेश्चन है, भारत के संविधान के अनुसार भारत में सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश कितने वर्ष की आयु में सेवानिवृत्त होते हैं? सही आंसर है पैंसठ वर्ष। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आठ बार ये क्वेश्चन रिपीट हुआ एग्जाम में TCS के द्वारा। किस वर्ष पहली बार संसद के 108 सदस्यों द्वारा सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाने के लिए हस्ताक्षर किए गए थे? सही आंसर है उन्नीस सौ इक्यानवे में। सर्वोच्च न्यायालय के पहले न्यायाधीश जिनके खिलाफ स्वतंत्र भारत में संसद में महाभियोग का प्रस्ताव पेश किया गया था, उनका नाम बताइए। तो इनका नाम है न्यायमूर्ति रामास्वामी। ठीक है। राष्ट्रपति के चुनाव से उत्पन्न होने वाले सभी संदेहों और विवादों की जांच करने और निर्णय लेने की शक्ति किसमें निहित है? तो देखिए राष्ट्रपति के चुनाव से उत्पन्न होने वाले किसी भी प्रकार के संदेह या विवाद की जांच करने की शक्ति का निर्णय लेने की शक्ति होती है सर्वोच्च न्यायालय के पास। किसके पास? सर्वोच्च न्यायालय के पास। भारत के सर्वोच्च न्यायालय का उद्घाटन कब हुआ? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो भारत के सर्वोच्च न्यायालय का उद्घाटन 28 जनवरी 1950 को हुआ था। कब हुआ? 28 जनवरी 1950।
किसका अर्थ है कि भारत के राष्ट्रपति सलाह के लिए सर्वोच्च न्यायालय को किसी भी ऐसे मामले को संदर्भित कर सकते हैं जो सार्वजनिक महत्व का है या जिसमें संविधान की व्याख्या शामिल है? तो यह है सलाहकार क्षेत्र अधिकार, ठीक है। किसका मतलब है कि सुप्रीम कोर्ट मामले और उसमें शामिल कानूनी मुद्दों पर पुनर्विचार करेगा? तो अपीलीय क्षेत्र अधिकार में ऐसा होता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। भारत का सर्वोच्च न्यायालय किसके द्वारा स्थापित किया गया था? तो भारत का सर्वोच्च न्यायालय संविधान द्वारा स्थापित किया गया था। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति के लिए कॉलेजियम का नेतृत्व भारत के किसके द्वारा किया जाता है? तो ये किया जाता है मुख्य न्यायाधीश के द्वारा। किसके द्वारा? मुख्य न्यायाधीश के द्वारा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तीन बार ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है एग्जाम में TCS के द्वारा अब तक। जब राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के पद एक साथ रिक्त हो जाते हैं तो राष्ट्रपति के रूप में कौन कार्य करता है? सही आंसर हो जाएगा भारत के मुख्य न्यायाधीश। भारत के मुख्य न्यायाधीश। भारतीय संविधान का संरक्षक कौन है? तो भारतीय संविधान का संरक्षक है भारत के मुख्य न्यायाधीश, ठीक है। कौन है? भारत के मुख्य न्यायाधीश। उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन और परिउपलब्धियों कहाँ से प्रदान की जाती हैं? तो ये की जाती है भारत की संचित निधि से। सर्वोच्च न्यायालय के न्याय की समीक्षा कार्य का क्या अर्थ है? तो इसका देखिए, न्याय की समीक्षा, इसका अर्थ होता है कानून की संवैधानिक संवैधानिक वैधता की जांच करना। सर्वोच्च न्यायालय की प्रथम महिला न्यायाधीश कौन थी? तो देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सर्वोच्च न्यायालय की प्रथम महिला न्यायाधीश का नाम है फातिमा बीबी। क्या नाम है? फातिमा बीबी। कौन सा भारत के सर्वोच्च न्यायालय के क्षेत्र अधिकार में नहीं आता है? तो वित्तीय, ये सर्वोच्च न्यायालय के क्षेत्र अधिकार में नहीं आता है। सुप्रीम कोर्ट किसका संरक्षक है? तो सुप्रीम कोर्ट मौलिक अधिकारों का संरक्षक होता है। किसके द्वारा जनवरी उन्नीस, कौन जनवरी 1950 से लेकर नवंबर उन्नीस सौ इक्यावन तक भारत के पहले मुख्य न्यायाधीश थे? तो उनका नाम है हरीलाल जे किशुन दास कानिया, ठीक है। भारत के मुख्य न्यायाधीश के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? तो देखिए सही नहीं है, ये ऑप्शन, ये क्वेश्चन ऑप्शन से लिया गया है और यहाँ पर वन लाइनर बनाया गया है इसे। तो देखिए न्यायाधीश के बारे में सही नहीं है, वह सभी उच्च न्यायालयों के मुख्य न्यायाधीश, न्यायाधीशों की नियुक्ति करता है, ये सही नहीं है। भारत का सर्वोच्च न्यायालय संघीय न्यायालय के रूप में कार्य करता है जब वह सुनवाई करता है, तो सही आंसर है अंतर्राज्यीय विवाद की सुनवाई करता है जब वो। भारत के किस मुख्य न्यायाधीश को भारत के राष्ट्रपति के रूप में कार्य करने का अवसर मिला है? सही आंसर है न्यायमूर्ति एम हिदायत उल्लाह को। कौन सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश और लोकसभा के अध्यक्ष दोनों पद पर रह चुका है? सही आंसर है के एस हेगड़े। क्या नाम है इनका? के एस हेगड़े।
हमारे संविधान के मूल ढांचे की घोषणा सर्वोच्च न्यायालय द्वारा की गई थी, तो ये की गई केशवानंद भारती मामला में, ठीक है, के द्वारा की गई। किस मामले में सर्वोच्च न्यायालय के राज्य के नीति निर्देशक तत्वों पर मौलिक अधिकारों की प्रधानता बहाल की है? सही आंसर है मिनर्वा मिल्स मामला। केंद्र और राज्य के बीच विवादों का फैसला करने के लिए भारत के सर्वोच्च न्यायालय की शक्ति किसके अंतर्गत आती है? तो ये आती है मूल क्षेत्र अधिकार के अंतर्गत। भारत के सर्वोच्च न्यायालय द्वारा दो राज्यों के बीच विवाद को किसके तहत हल किया जा सकता है? सही आंसर है मूल क्षेत्र अधिकार के तहत सही किया जा सकता है। किसका अर्थ है, किसका अर्थ उन मामलों से है जिन पर उच्चतम न्यायालय द्वारा निचली अदालतों में जाने से पहले सीधे विचार किया जा सकता है? सही आंसर है मूल क्षेत्र अधिकार। मूल क्षेत्र अधिकार। राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के चुनावी विवादों को निपटाने का अधिकार सर्वोच्च न्यायालय को है, यह इसका है, तो यह इसका मूल क्षेत्र अधिकार है, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पांच बार एग्जाम में पूछा गया है ये। भारत के सर्वोच्च न्यायालय के पास है, तो भारत के सर्वोच्च न्यायालय के पास मूल, अपीलीय और सलाहकार, ये तीन तरह के क्षेत्र अधिकार होते हैं। सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश और अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है ये क्वेश्चन, तो ये राष्ट्रपति करते हैं दोस्तों, ठीक है। सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश और अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति। सर्वोच्च न्यायालय के सलाहकार क्षेत्र अधिकार से कौन संबंधित है? आंसर है भारत के राष्ट्रपति कानून या तथ्यों पर राय मांगते हैं इसके द्वारा। कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय किसके द्वारा स्थापित किया गया? तो ये किया गया विनय विनियमन अधिनियम उन्नीस सौ सॉरी सत्रह सौ तिहत्तर के द्वारा किया गया था। भारत के सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में नियुक्ति के लिए कौन सी आवश्यकता आवश्यक योग्यता नहीं है? तो राइट आंसर हो जाएगा कम से कम पैंतीस वर्ष की आयु होनी चाहिए, ठीक है। भारत में सर्वोच्च अपीलीय न्यायालय कौन सा है? तो भारत में सर्वोच्च अपीलीय न्यायालय है सर्वोच्च न्यायालय। भारतीय न्यायपालिका का नेतृत्व किसके द्वारा किया जाता है? तो भारतीय न्यायपालिका का नेतृत्व सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा किया जाता है। हमारे संविधान की व्याख्या करने का अंतिम अधिकार है, तो हमारे संविधान की व्याख्या करने का अंतिम अधिकार है सर्वोच्च न्यायालय को। किसको है? सर्वोच्च न्यायालय को। किसके द्वारा लिए गए निर्णय भारत में अन्य सभी न्यायालयों के लिए बाध्यकारी हैं? राइट आंसर है भारत के सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा लिए गए। जनवरी 2021 तक भारत में उच्च न्यायालयों की संख्या कितनी थी? तो देखिए जनवरी 2021 तक भारत में उच्च न्यायालयों की संख्या थी 25, यानी कि 25।
भारत के किसी उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को हटाने का पहला प्रस्ताव किस वर्ष में शुरू किया गया था? तो ये किया गया 2011 में। भारत के संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इकसठ के अनुसार किसके कार्यकाल के दौरान उनके खिलाफ अदालत में आपराधिक कार्रवाई शुरू नहीं की जा सकती? सही आंसर है राज्यपाल के खिलाफ। उत्तराखंड का उच्च न्यायालय कहाँ स्थित है? तो उत्तराखंड का उच्च न्यायालय नैनीताल में है। कहाँ पर? नैनीताल में। उच्च न्यायालय का न्यायाधीश बनने के लिए कम से कम कितने वर्ष उच्च न्यायालय का अधिवक्ता होना आवश्यक है या होना चाहिए? राइट आंसर है दस वर्ष। भारत में उच्च न्यायालय की स्थापना सबसे पहले कहाँ हुई? तो भारत में उच्च न्यायालय की स्थापना सबसे पहले बॉम्बे, मद्रास, कलकत्ता में की गई थी। अंडमान और निकोबार क्षेत्राधिकार किस उच्च न्यायालय के अंतर्गत आते हैं? तो ये आते हैं कलकत्ता उच्च न्यायालय के अंतर्गत। उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों को किसके द्वारा पद की शपथ दिलाई जाती है? तो राज्यपाल के द्वारा दिलाई जाती है, ठीक है, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की पेंशन किस पर प्रभारित की जाती है? तो ये राज्य की संचित निधि से दी जाती है, ऐसा कह सकते हैं आप। अगला क्वेश्चन है, उच्च न्यायालय में अपील उस मामले में होती है जहां सत्र न्यायालय ने किसकी सजा सुनाई हो? तो राइट आंसर है चार साल या उससे अधिक की सजा सुनाई हो। किन दो राज्यों में एक समान उच्च न्यायालय है? तो यह है हरियाणा और पंजाब में, ठीक है, हरियाणा और पंजाब। देखिए सॉरी, पहले ये क्वेश्चन रह गया, किस उच्च न्यायालय में सीटों की संख्या सबसे अधिक है? तो ये है गुवाहाटी उच्च न्यायालय में, ठीक है। इसके बाद है किन दो राज्यों में एक समान उच्च न्यायालय है? तो ये है हरियाणा और पंजाब में, ठीक है। अधीनस्थ न्यायालयों की निगरानी किसके द्वारा की जाती है? तो अधीनस्थ न्यायालयों की निगरानी उच्च न्यायालय के द्वारा की जाती है। लोकसभा अथवा विधानसभा के चुनाव को चुनौती देने वाली याचिका पर सुनवाई करने और निर्णय देने का मूल अधिकार किस न्यायालय के पास है? तो ये राज्य का उच्च न्यायालय के पास होता है, ठीक है, राज्य के राज्य के उच्च न्यायालय के पास। किस उच्च न्यायालय में को पहली महिला मुख्य न्यायाधीश का गौरव प्राप्त है? राइट आंसर है हिमाचल प्रदेश उच्च न्यायालय को। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पांच बार रिपीट हुआ ये क्वेश्चन। भारत में उच्च न्यायालय की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश थी, तो इनका नाम था लीला सेठ, ठीक है, पांच बार क्वेश्चन पूछा गया है ये। पहली मुख्य न्यायाधीश महिला कौन थी? लीला सेठ। भारत में उच्च न्यायालय में से एक ने यह आदेश क्यों दिया कि बंद असंवैधानिक और दंडात्मक है? तो ये मौलिक स्वतंत्रता के अभ्यास में नहीं आता है, इसीलिए। केरल और लक्षद्वीप का उच्च न्यायालय कहाँ स्थित है? तो केरल और लक्षद्वीप का उच्च न्यायालय कोची में है, ठीक है, कोची में। जिन राज्यों में एक समान उच्च न्यायालय हैं वे हैं, तो वे हैं आपके महाराष्ट्र और गोवा, ठीक है, कौन कौन से हैं? महाराष्ट्र, गोवा।
उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अगला। एक उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को दूसरे उच्च न्यायालय में स्थानांतरित या हटाने के लिए कौन अधिकृत है? सही आंसर है राष्ट्रपति। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश कितने समय तक कार्य कार्यकाल संभालते हैं? तो ये बासठ वर्ष की आयु तक संभालते हैं। न्यायपालिका द्वारा बनाए गए कानून को किस रूप में जाना जाता है? सही आंसर है निर्णय विधि के रूप में जाना जाता है। अधीनस्थ आपराधिक न्यायालयों के शीर्ष पर कौन सा है? सही आंसर है कोर्ट ऑफ सेंसस जज। ठीक है। जिला न्यायाधीश, जिला न्यायाधीश किसके नियंत्रण में है? तो जिला न्यायाधीश उच्च न्यायालय के नियंत्रण में होता है। संविधान की व्याख्या कौन करता है? तो न्यायतंत्र संविधान की व्याख्या करता है। ठीक है। भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार, अनुसार सर्वोच्च न्यायालय देश की न्यायिकी प्रणाली के शीर्ष पर स्थित है? सही आंसर है अनुच्छेद 124 में यह बतलाया गया है। किस अनुच्छेद में बताया गया है? अनुच्छेद 124 में इसको बतलाया गया है। भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद घोषित करता है कि सर्वोच्च न्यायालय अभिलेख न्यायालय होगा? सही आंसर है अनुच्छेद 129। किस अनुच्छेद के अनुसार भारत के सर्वोच्च न्यायालय को संसद द्वारा सुनाए गए किसी भी निर्णय या दिए गए निर्देश की समीक्षा करने की शक्ति होगी? राइट आंसर है अनुच्छेद 137। कौन सा अनुच्छेद सर्वोच्च न्यायालय की सहायक शक्तियों से संबंधित है? तो अनुच्छेद 140 सर्वोच्च न्यायालय की सहायक शक्तियों से संबंधित है। भारत के महान्यायवादी को किस रूप में नियुक्त होने के योग्य होना चाहिए? सही आंसर है सुप्रीम कोर्ट के जज के रूप में नियुक्त होने का योग्य होना चाहिए। किसको? न्यायवादी को। इलाहाबाद उच्च न्यायालय की पीठ किस स्थान पर है? तो ये इलाहाबाद उच्च न्यायालय की पीठ ये लखनऊ में है। कहाँ पर? उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में। कौन भारत का एक संवैधानिक पद नहीं है? तो महान्याय भी न्यायाभिकर्ता यानी कि सॉलिसिटर जनरल ये भारत में एक संवैधानिक पद नहीं है।